नमस्ते दोस्तों मैं पुन्दम सौगत कर्टी मेरे यूटीब चानल यानि दिदी की रेसिपी में मैं आज बनाने वाली हो अंडा विरियानी जो मैं बहुत आसान तरीके से बताऊंगी कोई जंजट नहीं तो फड़ा फट रेसिपी स्टार्ट करते हैं लेस्ट केट स्टारे तो यह मैने यहाँ पड़ाइ तो इसरे फ्र्यानी के लिए अच्छे से 5-10 मिंदे अच्रे přाताया है इसthe high flame पे इसे निकाल ले रही हुँ इसका तेल दबाके इसे फैला के रख देना है मैंने इसे अंडा बिज्यानी बनाने के लिए अंडों को उबाल के छीर लिया है इसे मैं नाइब से चीडा लगा लूंगी इसे क्या होगा कि तेल में बबल्स नहीं उठेंगे और चिटकेगा नहीं ते जलने का कोई डर नहीं रहता है ऐसे चीरा लगा लेते हम सभी अंडों को तो दोस्तों मैं सबसे पहले अंडों को मैरिनेट कर लेती हूं इसमें थोड़ा सा में नमक डालती हूं इसमें थोड़ी डाल अच्छा लगता है तो दोस्तों इसे अंडों को अच्छे से मसाला साला लगा लेते हैं तो इसके अंदर मसाले अच्छे से भूस जाएंगे कड़ाई हो गए गरम को तब उटाई कर ले रही हूं अन्डे पटकेंगे तो हमें आराम आराम से तल लेना है सारे अंडों को मैं ने तल लिया है दोको ये रेडी हो चुके हैं प्रेंट से देखिए पानी मैंने उबाल लिया है देखो उबल रहा तो अब सारे मसाले इसमें दालचीनी और ये तेज पते और मैं साथी साथ इसमें डाल दे रही हूं एक चमच नीबुकारस और दो बड़े चमच इसमें डाल रही हूं तेन तो मस्त ये उबल रहा है एक चमच इसमें नमक डाल रही हूं नमक डालना हमें जरूरी है ताकि जो नमक है चावलों को एक तो मैंने इंडिया के बास्मती राइस लिया है और मैंने इसे ढोगे बस तुरंट ही डाल जी रखना नहीं था यहां कुझ इसे बॉयल करना है फुले में अध़कना नहीं है यहां कूक हो चुका है राइस तो इसे में निकाल ले रही हूं कपड़े पे में चान लूगी आप चाओ तो खनी पे भी चान सकते हैं अच्छे से मेरे पास नहीं तुम्हें इस कपड़े पर ही छान ले रही हूँ तो चावल को अच्छे से फैला लेना है पंग्धे के नीचे रख देना है एकदम यह सूख जाए तो बहुत बढ़िया हो जाएगा लंबे-लंबे आटाव स्केजान आटावेा लसे दम हो जाएगा लेक को लड़ा advising डाल्यनी दालरी रेhoo तुम्हे करख क्या यहां यहां पर अपना र्षभी है ड्लेडिया लेके भीज्ण ट्रे शा ऐख करते हैं साथ मालती यहीं पे मैं अद्रका पेस्ट जाली हूँ दो चमट और साल जिन यहां पे मैंने लेसन जादा लिया है लेसन को अच्छे से गून लेना है तो मैं इसमें हल्डी एट दढ़े हूँ और साथ जरम मसाला डाल दे हूँ जीरा पावडर में डाल दे हूँ थाली मिस दाल दे हूँ आदा चमट यहां पे मैं धनिया पावडर डाल दे दे हूँ में एक तक्षूरी लाजमी इसे डाल गई हुँ, इसे क्या अबने तलर अच्छा आता है, इसका ज़्यादा तीन की नू रहती है, तो फ्रेंड्स यही पे मैं दो चम्मज बिर्यानी मसाला डाल गई हुँ, इसे टेस्ट और बढ़िया हो जाता है, और साथ ही साथ मैं इसमें अब लेयरिंग कर लेते हैं, यह देखिए दोस्तो यह पक चुका है मसाला, इसके अंदर में लेया सब्सक्राइब ड़ाल नट कर दिया है, अच्छे से इसे इसे जांद अचने हाई कि ग्यास को बंद करके इसे पेचना ने सो फट करए गा है, तो दोस्तों इसमें में ने म्यालक में ने अपर बिछा इज दिया है कुछ इस तरह से अब इसमें डालते हैं इजल इन पर विखा लिया है इसे बहुत ही जरूरी रहता है कि इसी काजू भी मैं इसमें डाल देती हूँ काजू बहुत पसंने मेरे घर में तोदिट इस तरत में अंडे लगा ले रही हूं कुछ थि गया तैयार वो चुकी है तो हुष में फिर से कलियर लगाना है में चाल में नमक डाला था इसे में तो मैंने नमस की भी लेरिंग कर दी है इसके से वैसे ही नै फ्राइड अनियन भीछा देहीं। जितना जादा अनियन भेता उतना है तेस्ट अच्छा लगता है। फिर से धनिया को भीछा ले नहीं ई अच्छा लगता है। अजू भी डाल दे रही हूं ज़रा साम में इसमें फूट कलर डाल रही हूं तो फूट कलर से क्या रहता है बाजार का टेस्ट आता है अजय को हमें पांच मिनट के लिए लो फ्लेम भी पाफा लेना है अच्छे से तो दोस्तों बिर्यानी पक चुकी है तो इसे मैंने पंद्रा मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख दिया था इसे तूरंधी नई सब करते हैं तो अब देखें मैं इसे सब करने जा रही हूं इंद्रा जब को यई को मुझे प्राउड फिल हो रहा आसा बिरयानी बनाने के बाद मम आप सबको भीजय की पríके तिह देखें की इसी तरह से बिर्या निहींदे बनाए बहुत मस्त बनती है बहुत डिलीशिस लगताई अच्छ लगती लगती है भी देखें के नमस्क तो तो यह देखिए अंडा बिर्यानी तयार हो चुकी है कुछ इस तो पूछे मत कितनी मस्त आ रही है तो यह रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए और वीडियो पसंद आगे तो लाइक जरूर करें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले पंप मेंद करना क्पेत बताइब करेंट ना बाइब कर दिए esse एक रह det or ब Mis 떨 टाइब करना यह परना है अपय सब्सक्रांड को रह सब्सक्राइब कासी लाग कि यडेफ़ करना है श्लार बीचों ड़ाट ता सब्सक्रा है